बिसमिल्लायरहमान इर्राहिम इस वीडियो में हम आजकल जो बहुत इन है मार्केट में बायोटीन यानि बायोटीन क्या चीज बायोटीन बालों की ग्रोथ में केशे मदद करते हैं इस टापिक पर पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं लेकिन यहां पर बायोटीन बायोटीन एक मल्थी वीटमन है जिसको वीटमन 7 भी बोलते है और वीटमन एच भी बूलते है एच हैर भी असमीन में नहीं क्यम्कान में जो आकिसिऀक को नहीं करता है और के रठीन प्रोडप्शन जो कर थै जब करते हैं का बालों का इसके केराथीन से बने हुई होती है और केराथीन बायोतिन की कमी होती है नहींुकिन और हम हम सप्लिमेंट देते सप्लिमेंट मेंस जही से अपने पोदे को काद वागेरा डाल दिया तो उसकी वज़ा से उसका गुरोथ तोड़ अच्छा हो जाता है तो बायोटीन से सिरफ जो आपकी एक्जिस्टिंग हैर फालिकल है वो तोड़े हेल्दी हो जाते जो आपकी कमजोर बाले वह मोटे हो सकते हैं इसके साथ और ब्रोस चार्ट कर देते हैं और यह इफेक्टिव है बालों की इस्तिमाल के लिए है बायोटीन का खितना डोज लेना चाहिए मेरे पास मरी जाते हैं या अग्चार लोग के थे मिच्छाथ मैंसीजी लेता हूं मायक्रोग्राम तो इसको 2500 ग्राम तक डेली डोस जो इना वह एक्सपीरियंस की जो हमारे क्लिनिकल ट्राइल में हमने जो एक्सपीरियंस के जो मरीजों को देते हैं फिर वह वाले जिसके साथ जिंक और फालिकेसिड एड होते हैं उसकी अच्छी होती है और वह बहुत ज्यादा क्सक्राइड किस कंपनी की व क्वाइड यूज सकूष जाएगा जानता होंगा तो तीन कंपनियों को जानता होगा पाइड हमेशा किस्टेंडर कंपनी का लेनी चाहिए जो जिसके साथ आपका रिजल्ट अच्छा हो मैं चुकुत दिस्तिमाल करता हूं जिसमें बायोहेर यह चीजों का कंबिनेशन है और वो मुझे अच्छी रिजल्ट्स देते तो वही रिकमेंड करता हूं अपने पेशेंट्स को और मेरी एक पालिस है कि जो दवाई में अपने बीवी को बच्चों को या खुद नहीं ले सकता हूं वो मैं अपने मरीज को नहीं लिख सकता हूं और ना कभी लिखोंगा क्योंकि इसमें पिर बेमानी आ जाती है अगर वो दवाई एफेक्टिव नहीं है तो इसका मतलब है कि आप मरीजों को बेच रहे हो लेकिन गर में इस्तेमाल नहीं कर सकते हो नहीं जो मैं अपने मरीज को लिखता हूं वो खुद अपने बीवी पे सबस्क्राइन को और जब वह विमार हो जाते हैं तरह कोई शो मेरी बेहन अजय ??? मेरा बाई ऐ लिखता हूं जो मैं अपने मरीज को लिखता हूं अगर उसको नहीं लिख शकता हो तो कभी मैं अपने पसंड को नहीं लिखता हूं दूसरा question है इसमें के does biotin grow hairs faster बिलकुल आपकी जो बालों की जो growth है उसको enhance कर देता है थोड़ा बहुत जो प्रासिस को speed up करा देता है और जो कमजोर फालेकल होते है वो growth शुरू कर देते हैं तिसरा question है कि does biotin increase his weight कि biotin कुछ मरीद के थे कि मैने biotin लिया और मुझी वजन जयादा होगा बियोटीन कभी वजन जयादा नहीं कर सकते है कोई भी multivitamin वजन जयादा नहीं कर सकते है यह essential elements होते है जो हमारे body को requirement होते है जिसे हमारे body के enzyme system चलती है उसमें काम करते है इसमे किसी भी दवाई लेने का फर एक्जामपल कुछ दवाईया होती है कि वह आपको empty stomach लेनी पड़ती है जैसे मेडिक की दवाई हो गई या जीत्रोमाइसीन हो गई लेकिन मैं हमेशे आपने patient को कहता हूं कि जो भी दवाई अगर आपको पते नहीं कब लिया जाए तो ऐसे time लिया जाए कि पर एक्जामपल आपने कानक आया है और दो गंटे गुजरे यानि आप ज्यादा बुक हो ना ज्यादा बरे हुए तो उस टायम जो भी टेबलेट लेते उसकी absorption अच्छी होती है इसमें चौता क्विस्चन है कि साइड एफेक्स किया है तो साइड एफेक्स इसके इतने खास नहीं है सेफ है अगर आपको लिवर या किड्नी की कोई बीमारी नहीं है तो आप सेफ लिए इसको यूज कर सकते हो और लिमिट में डोज ले अभी में खुद टेंट आओ जिन ने रिकमेंड करता हूं मैं कहता हूं नहीं पच्छी सो माइक्रोग्राम लि कंपनी आपकी अपनी चाहिस है लेकिन हमेशा वो प्राडक्ट यूज किया करें जो डाक्टर रिकमेंड करते हो और अच्छे कंपनी के और रिलाइबल हो और उसके साथ आपको जो ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हो बाकी बाकी बायोटीन में इतना फन नहीं है पक के बाल गिरते हों इसको भी रिकमेंड करते हैं लेकिन यह इतना समझे कि आप बायोटीन काते हो तो आपके बाल हमेशा के लिए बच जाएंगे बायोटीन से बस जो कम्रव फालेकल होते वह मोटे हो जाते हैं तो ड़ा गूरोथ ही नहीं हो जाता है तेंकियो फर बाफसे हैं